ये वीडियो थोड़ी लंबी होगी क्योंकि ये काफ़ी डिटेल होगी। शुरू करते हैं। यूट्यूब पर कई सारी ऐसी वीडियोस है जिसके अंदर बताया जाएगा कि Mumbai का metro network किस तरीके से बनेगा, क्या-क्या लाइंस होंगी। लेकिन वीडियोस के अंदर ये बात नहीं हो रही कि जो Mumbai की सारी Metro Lines एक तो बन रही है, बन चुकी है, अप्रूव्ड है या अंडर कंस्ट्रक्शन है, वो एक्चुअल में क्या पर्पस सर्व करेगी, क्या उनका कोई मतलब भी होगा, क्या वो एक्चुअल में लोगों के काम में आ पाएगी, किस हिसाब से उनको प्लान किया गया है, इसके बारे में बात नहीं हो रही।
मेट्रो की वजह से ओवरऑल Mumbai के अंदर traffic तो कम होगा ही, लेकिन इसके साथ real estate development and demand बढ़ते हुए नजर आएगी ऐसे सारी एरियाज के अंदर जहां पर मेट्रो जाएगी,
वहां डिमांड्स बढ़ते हुए नजर आएगी।
जहां पर भी कनेक्टिविटी प्रोवाइड होती है और इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर बनता है, वहां पर इन Metro Lines की वजह से आपको गुड डेवलपमेंट्स देखने मिलेंगे ग्रेड ए डेवलपर्स के द्वारा, जो लग्जरियस लाइफस्टाइल ऑफर करेंगे।
क्वालिटी और आज Mumbai में जितनी Metro Lines है उनके बारे में मैं इसी तरीके से बात करूंगा कि क्या उनका पर्पस है, क्या वो ज़रूरी थी या अभी फालतू में बनाई गई। तो पहली जो सबसे इंपॉर्टेंट लाइन आती है mumbai metro की वो है ब्लू लाइन या लाइन नंबर वन, जो है वर्सोवा अंधेरी घाटकोपर लाइन, जो 2014 में खुली थी 11.40 किलोमीटर के डिस्टेंस के साथ। अब ये जो मेट्रो लाइन है ये क्यों इंपॉर्टेंट है ये समझने के पहले हम जान लेते हैं कि इसने क्या पर्पस सर्व किया। तो ये है Mumbai की सेंट्रल लाइन और ये है Mumbai की वेस्टर्न लाइन। पहले के टाइम पे अगर किसी को सेंट्रल लाइन से जाना होता था वेस्टर्न साइड में तो उन्हें दादर स्टेशन से परेल स्टेशन इन जैसे स्टेशन से चेंज करनी पड़ती थी लाइन। लेकिन Mumbai metro लाइन वन के बनने के बाद में हुआ ये कि कुछ इंपॉर्टेंट स्टेशन जहाँ पर स्पेशली वेस्टर्न लाइन का अंधेरी स्टेशन था उसके बीच में कनेक्टिविटी बन गई घाटकोपर से, जिसके कारण लोगों को एक पूरा चक्कर मारते हुए जाने की जरूरत नहीं पड़ी।
ये जो पहली लाइन खुली थी इसने ना सिर्फ ऑफिस गोअर्स को बहुत ज़्यादा रिलीफ पहुंचाया, लेकिन इस एरिया के रेसिडेंशियल डिमांड को बढ़ा दिया था, जो कि एक मेजर बूस्ट था।
अब जो दूसरी लाइन Mumbai के अंदर खुली वो थी mumbai metro line 2A। ये लाइन दहिसर चारकोप अंधेरी वेस्ट से होते हुए जाने वाली थी और ये थी 18.5 किलोमीटर लंबी, जहां पर 17 स्टेशन थे। और यही मेट्रो लाइन का दूसरा एक्सपांशन था टू बी, जो अंधेरी वेस्ट से लेकर मंडाला के बीच में चलने वाली थी 23.6 किलोमीटर की लेंथ के साथ। अब ये लाइन बनाने की जरूरत क्या पड़ी वो समझते हैं। अब ये जो लाइन थी टू ए, इसका वैसे आधा हिस्सा ऑलरेडी पिछले साल ओपन हो चुका है
और इसका बचा हुआ हिस्सा नाइनटीन्थ ऑफ जनवरी 2023 को ओपन कर दिया जाएगा लाइन 7 के साथ में।
यानी आज ही के दिन अब ये लाइन पर्पस सर्व क्या करेगी वो समझते हैं। यहाँ पर ये जो लाइन है वो Mumbai के अंदर जो वेस्टर्न रेलवे है जो हमें ब्लैक में नजर आ रही है उसके अंदर के हेवी क्राउड को एक ऑल्टरनेटिव देगी। जनरली जो ये नीचे वाली लाइन है अंधेरी के पास में वो एरिया है ऑफिसेस वाला, तो जो लोग ट्रेन से जाकर अंधेरी में स्विच करते हैं वो लोग अभी इस येलो लाइन का इस्तेमाल कर पाएंगे।
जो लाइन टू बी है वो इसके आगे एक्सटेंड की जा रही है। अब ये लाइन क्यों बनाई जा रही है इसके बारे में समझते हैं। अगर आप ये Mumbai के लोकल ट्रेन का नेटवर्क देखो, पिंक और ब्लैक लाइन सेंट्रल और वेस्टर्न रेलवे का, तो आपको समझ में आएगा कि जो वेस्टर्न साइड ऑफ Mumbai है और जो ईस्टर्न हाफ ऑफ Mumbai है उसके बीच में ढंग की कनेक्टिविटी रेलवे से है नहीं, सीधी सीधी रेखा में रेलवे है। और जो मेट्रो लाइन टू बी है वो basically western upper north of Mumbai को कनेक्ट करेगी ऐसे एरिया के साथ में जो कि एक ईस्टर्न साइड का एरिया है, वो भी अनकनेक्टेड, और कनेक्ट करते करते ये Mumbai के कुछ इंपॉर्टेंट बिजनेस डिस्ट्रिक्ट को कनेक्ट करते हुए जाएगी और इसलिए ये जरूरी है। अगली जो Mumbai metro की लाइन अंडर कंस्ट्रक्शन है वो है कोलाबा बांद्रा सीप्स लाइन या Mumbai metro लाइन थ्री। अब यहाँ पे फिर से समझने की कोशिश करते हैं कि ये लाइन कहाँ पर रोल प्ले करती है। तो जो यहाँ पर ब्लू या एक्वा कलर में लाइन नजर आ रही है वो है Mumbai metro की लाइन थ्री। अगर आप देखें तो ये जो लाइन है वो Mumbai के सेंटर में से होते हुए निकल रही है नॉर्दर्न साइड में, जबकि ये सदर्न साइड में एकदम कोने तक जा रही है। ये लाइन बेसिकली सेंट्रल वेस्टर्न दोनों तरफ के जो करंट लोकल ट्रेन नेटवर्क है उसके ऊपर का लोड कम करेगी, स्पेशली सदर्न Mumbai में जहाँ पर डेंसिटी इन ट्रेन्स के अंदर क्राउडिंग की बहुत बढ़ जाती है। इसके अलावा Mumbai के एक्सट्रीम साउथ में कई दशकों से कनेक्टिविटी नहीं है, पहले थी लेकिन अभी नहीं है। इसकी वजह से ये जो नई लाइंस खुलेंगी वो Mumbai के एक्सट्रीम साउथ में भी कनेक्टिविटी देगी, जो बहुत इंपॉर्टेंट गवर्नमेंटल और प्राइवेट बिजनेस एरिया है। और पूरे तरीके से अंडरग्राउंड होने की वजह से ये रोड के ऊपर कंजेशन और क्रिएट नहीं करेगी। साथ साथ ये जो लाइन है वो आगे जाकर एयरपोर्ट जो है दोनों के दोनों उनको कनेक्ट करेगी और जो इंपॉर्टेंट Mumbai के बिजनेस डिस्ट्रिक्ट है उनसे जुड़ेगी। साथ साथ अगर आप इस लाइन को देखो तो ये लाइन टू ए से भी जुड़ रही है और Mumbai metro लाइन वन से भी जुड़ रही है, जिसकी वजह से ये इंटरचेंजेस भी इंपॉर्टेंट बनाएगी, जो कि पूरा का पूरा एक नॉर्थ टू साउथ कनेक्टिविटी देगी Mumbai के लोकल ट्रेन नेटवर्क्स को। अगली लाइन जो Mumbai के अंदर कंस्ट्रक्शन के अंडर है वो है ग्रीन लाइन, जो कि फोर और फोर ए में बनाई जा रही है। थर्टी टू पॉइंट थ्री टू और टू पॉइंट सेवन किलोमीटर से दो टुकड़ों में ये है, जो कि दोनों अंडर कंस्ट्रक्शन है और अच्छे स्पीड से अभी कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। सिमिलर जैसे ये येलो लाइन बनी थी उसी तरीके से ये लाइन फोर भी बनाई गई है और लाइन फोर ए भी बनाई गई है। बेसिकली ये लाइन जो सेंट्रल रेलवे के अंदर होने वाला क्राउडिंग होता है इस पर्पल वाले पट्टे के पास, उसको एक्सटेंड करती है Mumbai के अपर नॉर्थ में, लेकिन ईस्टर्न साइड में, जो कि मेजरली थाने के पास में आता है। बेसिकली ये एरिया अगर आप देखें तो यहाँ से आगे पूरा थाने का एरिया ही है जहाँ पर ये कनेक्टिविटी देती है। इनफैक्ट दोस्तों यहाँ पर ये सेंट्रल रेलवे के अंदर से मेजर लोड्स कम करेगी, इस हिसाब से बनाया गया है। साथ साथ फिर से अगर आप देखें तो इस एरिया के अंदर यहाँ पर ये येलो लाइन से कनेक्टिविटी बनाती है, जिसकी वजह से अगर किसी को फिर से वेस्टर्न सबर्ब्स में जाना होगा मेट्रो को यूज़ करते हुए तो ग्रीन लाइन में से वो इंटरचेंज कर सकते हैं। अगली लाइन जो है वो है थाने भिवंडी कल्याण लाइन और ये बनाई गई है यहाँ पर और ये लाइन भी अंडर कंस्ट्रक्शन है। अब ये लाइन क्यों बनाई गई वो समझते हैं, इसके लिए खर्चा क्यों किया जा रहा है। बेसिकली दोस्तों ये जो एरिया है भिवंडी का, यहाँ पर अब तक कोई भी लोकल ट्रेन कनेक्टिविटी नहीं है। ट्रेन यहाँ से गुजरती है लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है कि एक्चुअल में हाई फ्रीक्वेंसी लोकल ट्रेन है, जिसकी वजह से एक पब्लिक ट्रांजिट सिस्टम देना जरूरी है कि भिवंडी बहुत डेंसली क्राउडेड और एक काफ़ी बड़ा इंडस्ट्रियलाइज्ड एरिया है। साथ साथ भिवंडी को कनेक्ट करते करते ये ऐसे एरियाज को भी कनेक्ट करेगी जहाँ पर पॉपुलेशन तो है लेकिन सिर्फ रोड अकेला मीडियम है अच्छे से जाने के लिए, तो ये मेट्रो लाइन उन एरियाज को सेव करेगी।
कल्याण को ये कनेक्ट इसलिए कर रही है क्योंकि Kalyan one of the most important junctions है पूरे के पूरे भारत का, ना सिर्फ Mumbai का, जहाँ पर बहुत सारे लोग लोकल ट्रेन पकड़ने के लिए भी आते हैं, जिसके कारण ये ज़रूरी है कि दूसरा ऑल्टरनेटिव कनेक्टिविटी दी जाए कल्याण स्टेशन यूज़ करने वाले लोगों को, और जो लोग थाने या थाने से आगे और जाते हैं वो ग्रीन लाइन को इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसके लिए ऑरेंज लाइन ज़रूरी होगी, और ये पर्पस था ऑरेंज लाइन बनाने का।
अब वैसे इस लाइन के बाद में लाइन 6, 7, 7 ए आती है नंबर्स के हिसाब से, लेकिन पहले बात कर लेते हैं इसके ही बगल में गुजरने वाली कल्याण तलोजा लाइन से रिलेटेड, जो कि रिसेंट में ही अपना कंस्ट्रक्शन शुरू कर चुकी है।
अब ये लाइन क्यों बनाई जा रही है वो समझते हैं। ये लाइन बेसिकली navi Mumbai के कोने को सेंट्रल सबर्ब्स के आउटर एरियाज के बीच में कनेक्ट करती है, और वो ऐसे एरिया के जरिए कनेक्ट करती है जो कि नेक्स्ट Mumbai बनेगा, क्योंकि ये एक एम्प्टी एरिया है जहाँ पर बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट हो रहा है। तो ये वन ऑफ those lines है जो फ्यूचर एस्पेक्ट्स की सबसे ज़्यादा बनाई जा रही है। वैसे दोस्तों एनीवेज इन एरियाज के बीच की कनेक्टिविटी बाय ट्रेन इतनी अच्छी नहीं है, बहुत ज़्यादा घूम के जाना पड़ता है यहाँ पर, और ये बनने की वजह से यहाँ पर जो फ्यूचर में Virar Alibag multi modal corridor बन रहा है उससे भी लोगों को फायदा मिलेगा। इस लाइन को समझने के पहले हम समझते हैं कि ये एक इस तरीके का इंटरसेक्शन भी बना रही है एक फ्यूचर में अप्रूव्ड लाइन से, जिसकी इंपॉर्टेंस को और बनाएगा, और ये होगी लाइन 14 जो ऐसे नजर आती है। अगर आप इस लाइन को देखो तो सेंट्रल रेलवेज का जो Mumbai का नेटवर्क है वहाँ के आउटर स्टेशन से, वहाँ के बहुत ज़्यादा आउटर वाले स्टेशन से ये डायरेक्टली ईस्टर्न Mumbai को कनेक्टिविटी प्रोवाइड करा रही है। और अगर आप ध्यान से देखें तो जैसे Mumbai के सेंटर में एक मेजर चेंज ऑफ इंटरसेक्शंस बना है, वैसे ही एक मेजर चेंज ऑफ इंटरसेक्शंस बन रहा है यहाँ पर। और यहाँ पे सिर्फ ये दो लाइन्स नहीं निकलती, बल्कि Mumbai के one of the biggest infra project भी यहाँ पर बन रहे हैं, जैसे कि ऐरोली कटाई नाका टोल रोड, और आगे से अगर हम देखें तो बुलेट ट्रेन की लाइन भी यही से गुजर रही है। इसी के कारण ये Mumbai के बाहर का one of the most important area बनेगा आने वाले फ्यूचर में। इनफैक्ट अभी भी ये बहुत इंपॉर्टेंट बन चुका है। और इसी की वजह से अगर आप आने वाले समय में अपना घर खरीदने के लिए कोई अच्छा एरिया ढूंढ रहे हो Mumbai के पास में, तो ये आप जरूर कंसिडर कर सकते हो। यही नहीं बल्कि जैसे मैंने कहा कि Virar Alibag multi modal corridor भी यहाँ पे बन रहा है, और ऐरोली कटाई नाका elevated road with tunnel connectivity भी यही के एरिया को बेनिफिट करेगी। और मेजरली ये जो एरिया डेवलप हो रहा है,
ये एरिया कई सारे ग्रेड ए डेवलपर्स के द्वारा आज के डेट में डेवलप किया जा रहा है। और lodha इन पर्टिकुलर यहाँ पर रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट्स के साथ साथ कमर्शियल ऑफिस स्पेसेस और एक huge logistics and industrial park भी बना रहा है,
और इसलिए ये फ्यूचर इन्वेस्टमेंट के लिए भी बहुत अच्छा है।
यहाँ के grade A developers good quality homes के साथ साथ world class amenities and luxurious lifestyles भी प्रोवाइड करते हैं।
और यहाँ पर घर खरीदने की वजह से एक अश्योरेंस होता है कि बढ़ते कनेक्टिविटी के साथ में यहाँ पर जो प्राइजेस है वो भी स्टेडीली इंक्रीज होगी, और इसी के कारण यहाँ की एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज भी बढ़ते ही जा रही है। और इस एरिया की करंट अफोर्डेबिलिटी और ग्रोथ पोटेंशियल को देखते हुए ये आइडियल बन जाता है एक यंग होम बायर के लिए। तो इसीलिए अगर आप कंसिडर कर रहे हो खुद के लिए या अपने किसी के लिए Home purchase Mumbai के one of the most happening future areas में, तो ये एरिया आपको ज़रूर कंसिडर करना चाहिए जो बहुत अच्छी कनेक्टिविटी फ्यूचर में ले आएगा और इसे डेवलप किया जा रहा है ग्लोबल स्टैंडर्ड से भी ज़्यादा अच्छे से। अब बात करते हैं नेक्स्ट लाइन के बारे में जो कि प्रपोज्ड है, लेकिन अब तक इसका अलाइनमेंट फाइनल नहीं हुआ है, जिसकी वजह से हम इसको बाद में ले रहे हैं, और ये है मीरा भाईंदर से लेकर विरार तक की लाइन। अगर आप पूरे Mumbai के वेस्टर्न लाइन का सेक्शन देखें, जो वैसे दोस्तों वो जाता है बोईसर तक ट्रेन लेकर, तो एक ऑल्टरनेटिव की ज़रूरत थी इस लाइन के लिए भी, क्योंकि यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा क्राउडिंग होती है और यहाँ पर ट्रेन की फ्रीक्वेंसी भी कम है। इसके लिए ज़रूरी है कि एक मेट्रो लाइन बनाई जाए जो इसका क्राउड कम कर पाए, और जो मेट्रो लाइन 13 है वो यही चीज़ कंप्लीट करेगी। अगली है लाइन 11 जो है वडाला से सी एस एम टी वाली लाइन। जैसे मैंने आपको कहा कि जो Mumbai के नॉर्थ साइड वाले हिस्से है, यानी थाने साइड का एरिया है, वो सदर्न तक कनेक्ट करने के लिए जो लाइन 11 है वो काम करेगी। ये भी वैसे ग्रीन ही होगी जो थाने वाले लाइन को आगे जाकर एक्सटेंड करेगी और बहुत इंपॉर्टेंट जंक्शन ये बनाएगी, येलो लाइन, सेंट्रल रेलवे और दूसरे Metro Lines के साथ। अगली जो लाइन बनने के लिए प्रपोज्ड एंड अप्रूव्ड है वो है लाइन 8, जो कि करंटली छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस जो एयरपोर्ट है बेसिकली Mumbai का, उससे navi Mumbai के इंटरनेशनल एयरपोर्ट तक बनेगी। इसके ऊपर वैसे काम शुरू नहीं हुआ है, लेकिन ये बनने के बाद में दोनों नए एंड पुराने एयरपोर्ट के बीच में कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगी। वैसे दोस्तों ये वाली जो एयरपोर्ट लाइन है इसके लिए बहुत ज़्यादा टाइम लग सकता है, क्योंकि जो एम टी एच एल का ब्रिज बनाया गया है, जिसके ऊपर से वैसे बोला गया था कि ये पहले चलेगी, उसके बारे में रिपोर्ट्स आई है कि ये नहीं डिजाइन किया गया है मेट्रो रेक्स को होस्ट करने के लिए, वो प्योरली एक रोड ब्रिज होगा। तो अगर इस मेट्रो लाइन को बनाना है तो फिर से एम टी एच एल जितना बड़ा एक ब्रिज बनाना पड़ेगा, जो ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। और इसके लिए मेट्रो लाइन बहुत जल्दी तो नहीं बनेगी, लेकिन श्योरली बन तो जाएगी। इसके बाद में है लाइन 10। ये लाइन जब बनती है तो उसके बाद में जो ये ग्रीन लाइन सदर्न Mumbai तक जाती है और नॉर्थ Mumbai तक जाती है, वो पूरा एक सर्कल बना देगी मेट्रो का ओवरऑल पूरे के पूरे Mumbai के आसपास, क्योंकि ये आगे जाकर कनेक्ट होगी शिवाजी चौक में, जहाँ पर रेड लाइन भी आती है। अगर आपको याद होगा तो मैंने बोला था रेड लाइन वेस्टर्न हाईवे की तरफ दौड़ती है, नीचे बिजनेस डिस्ट्रिक्ट की तरफ, जिसकी वजह से ग्रीन लाइन एक पूरा का पूरा चक्कर बना देगी वेस्टर्न ईस्टर्न दोनों सबर्ब्स के बीच में, जो गुजरेगा यहाँ के बिजिएस्ट बिजनेस एरियाज के बीच, और जिसकी वजह से बहुत लोगों को यहाँ पर फायदा होगा। अगर हम Mumbai के बाकी सबर्बन नेटवर्क्स को देखें, जैसे कि यहाँ की हार्बर लाइन, तो आपको नजर आएगा कि कहीं ना कहीं पे यहाँ पे पैरेलल्स रन करते हैं जो इन सेम लाइंस के अंदर से भी लोड उठाने का काम करेंगे। इसके अलावा जो मैं विरार अलीबाग मल्टी मॉडल कॉरिडोर की बात कर रहा हूँ वो कुछ ऐसा गुजरेगा। अगली लाइन जो है वो है लाइन 6, जिसे पिंक लाइन के नाम से जाना जाएगा। सिमिलरली जैसे ब्लू लाइन पहले बनी, उसी तरीके से ये एक और ऑल्टरनेटिव दे रही है सेंट्रल और वेस्टर्न एरियाज को कनेक्ट करने के लिए। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह है पिंक लाइन के बारे में कि ये पूरा का पूरा एक चेन बना देगी जितने भी इंपॉर्टेंट बिजनेस एरियाज है उनके बीच में। पवई, जोगेश्वरी, इन एरियाज के अंदर ये बहुत अच्छी कनेक्टिविटी देगी और एंड में गोरेगांव तक जाएगी, जिसकी वजह से लोग जितने ऑफिस के लिए आते हैं सेंट्रल वेस्टर्न दोनों साइड से, उनको इसका फायदा होगा। ये जो बीच वाली लाइन्स है ये कुछ इस तरीके की लाइन्स होगी जहां पर दिन में दोनों साइड में दोनों तरफ में हैवी ट्रैफिक होगा, जबकि जो ये वर्टिकल वाली नॉर्थ साउथ बाउंड लाइन्स है ये मेजरली सुबह को डाउन से अप और ऊपर और शाम के टाइम में अप से डाउन में ज्यादा क्राउड फेस करेगी, लेकिन ये जो बीच वाली लाइन्स है ये दिन भर क्राउड फेस करेगी। अब यहाँ पे अगली जो लाइन के बारे में बात कर रहा हूँ वो है metro line 7, जो कि है रेड लाइन। ये लाइन बेसिकली Mumbai में जो वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे है उसके ऊपर से चलती है और ये one of the most important roads है, क्राउड वाला रोड है जहाँ से बहुत लोग रोज ट्रैवल करते हैं और इन लोगों को वापस ले आया जाएगा सेंट्रल Mumbai के अंदर, जहां पर मेजर ऑफिसेस है। और उसके बाद में इसका एक्सटेंशन होगा सेवन ए का, जो कि वापस एयरपोर्ट तक जाएगा। अगर आपने अब तक के इस मैप पे गौर किया होगा तो आपको नजर आता होगा कि जो Mumbai का सेंट्रल भाग है वहां पर बहुत ज्यादा कन्वर्जेंस हो रहा है और करेंटली ये Mumbai के सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट ही है। अंधेरी, गोरेगांव, बीकेसी, पवई, ये एरियाज सबसे ज्यादा ऑफिस होस्ट करते हैं और यहाँ पर सारी लाइन्स आकर मिलेगी और लाइन सेवन ए जो है वो बेसिकली कनेक्ट करेगी कई सारे दूसरे लोगों को। अब दोस्तों इसके आगे जो लाइन्स है वो मैं प्रॉपर ऑर्डर में नहीं लूंगा, क्योंकि अगर कोई सिर्फ प्रपोज्ड लाइन है तो उसके बारे में मैं बात नहीं करूंगा, क्योंकि इसके आगे होता यह है कि कुछ लाइन्स जो है वो न्यूमेरिकल ऑर्डर में है तो सही, लेकिन अब तक सिर्फ प्रपोजल स्टेट में है, ना अंडर कंस्ट्रक्शन है ना अप्रूव्ड है। इसके लिए मैं या तो अप्रूव्ड लाइन्स की बात करूंगा या तो अंडर कंस्ट्रक्शन वाली। और इसके आगे हम डायरेक्टली जाएंगे लाइन नंबर नाइन रेड की तरफ। जो मैंने पहले रेड लाइन की बात की, बस ये उसका एक्सटेंशन होगा जो कि आगे जाकर पूरा का पूरा मीरा भाईंदर के इंटरेस्ट को कनेक्ट कर रहा है, जिसकी वजह से कंटिन्यूस कनेक्टिविटी बन जाएगी नॉर्दर्न Mumbai से लेकर सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट तक। और अगर कोई चाहे तो एक्वा लाइन को यूज करते हुए साउथ में जा सकता है या येलो लाइन को यूज करते हुए ईस्ट में भी जा सकता है। पेंडार से लेकर बेलापुर तक जो जल्दी फंक्शनल हो जाएगी, इसके ट्रायल्स कुछ दिन पहले हुए हैं, ये navi Mumbai के अंदर क्राउड की समस्या कम करेगी। दूसरी होगी एमआईडीसी तलोजा से खांडेश्वर तक की लाइन, जो navi Mumbai का जो क्रीक का ऊपर और नीचे के भाग है वहाँ पे दोनों साइड में कनेक्टिविटी प्रोवाइड तो नहीं करेगी, लेकिन कनेक्शन देगी एग्जिस्टिंग मेट्रो लाइन से। इसके अलावा तीसरी लाइन जो होगी होगी पेंडार से एमआईडीसी एक्सटेंशन होगा पहली लाइन का, जबकि फोर्थ लाइन सबसे इंपॉर्टेंट जो होगी वो होगी खांडेश्वर से नए एयरपोर्ट तक का। जो मैंने लाइन एट की बात की, जो दोनों एयरपोर्ट्स को कनेक्ट करेगा वो आगे जाकर इस लाइन से कनेक्ट होगी, यानी मेट्रो जो होगी वो पास थ्रू होगी, टर्मिनल पे नहीं होगी। और इस वजह से ये मेट्रो और जो ये लास्ट वाली मेट्रो लाइन फोर है navi Mumbai की, इसका भी होना ज़रूरी है। इसके अलावा अगर हम बात करें Mumbai Metro Lines के अंदर, तो थाने सर्कुलर लाइन भी एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसके बारे में सोचा जा रहा है, जो मे बी फ्यूचर में होते हुए देखने मिल भी सकता है या भी नहीं, ये बहुत ज़्यादा प्रीलिमिनरी स्टेज में है। और ये ओवरऑल पूरे Mumbai का मैप होगा जब हमें पूरी की पूरी मेट्रो फंक्शनल होते हुए नजर आएगी। अगर आप देखें तो ऐसा नहीं कि अंधाधुंध लाइंस बनाई जा रही है, प्लान तरीके से कनेक्शंस को प्लान करते हुए न्यू अपकमिंग एरियाज के डेवलपमेंट को देखते हुए ही लाइंस प्लान की गई है। कुछ छोटे मोटे डाउट्स यहाँ पे और सॉल्व कर देता हूँ। बीच में खाली जगह क्यों है, तो यहाँ पर एक नेशनल पार्क है। ये जगह खाली क्यों है, तो यहाँ पर भी थोड़ा रिजर्व जोन है। ये जगह खाली क्यों है, तो यहाँ पर जो है पोर्ट्स वगैरह है, एंड साथ साथ यहाँ पे जो रेलवे लाइन है वो बन रही है लोकल ट्रेन के हिसाब से। इसके अलावा ये जो यहाँ पे आपको पर्पल डॉट्स दिख रहे हैं, वहाँ तक पूरी की पूरी जो है ट्रेन लाइन्स जाती है, लोकल ट्रेन ट्रैवल करती है। इनफैक्ट ब्लैक वाले डॉट्स भी जो दिख रहे हैं वहाँ तक लोकल ट्रेन ट्रैवल करती है। तो Mumbai में लोकल ट्रेन का नेटवर्क अभी भी बहुत अच्छा है। और ये रही Mumbai Metro की सारी की सारी लाइन्स। आपको मैं फिर से एक बार याद दिला देता हूँ कि Mumbai के पास में one of the most happening and important area बनने वाला है।